नई द्रश्ती ज्ञान विज्ञानि नई द्रश्ती मूंक्ष प्रदानि नई राह क्रम मारगी नई राह दाधाई दोस्तों दाधा बगवान परिवार आप सबीका सुवागत करताए नई द्रिष्टी नई राप उग्रामे बच्चे, खिद्स, टीनेजर्स आपको तो पता चल ही गया होगा आज हम किस की बात कर रहे हैं जी हाँ दोस्तों आज हम बात कर रहे हैं माता पिता और बच्चों के व्यवहार के बारें तो दोस्तों सवाल ये है कि कितना प्रेम बच्चों के लिए इनाफ है क्या इसका कोई माप डंड है कब कहां और कितना प्रेम दिखाएए क्या आपको ऐसा नहीं लगता कि हम हमारे बच्चों से कभी कभी excessive frame करते हैं और उसकी वज़ाय से overprotective हो जाते हैं eventually वो suffocation फिल करते हैं और क्या parents का ये excessive frame या more कह रो बच्चों के development में बादक नहीं होता कई बार इस more का parents को पता ही नहीं चलता और बच्चे ये जानते हैं और उसका undue advantage भी लेते हैं तो ये frame और more की बीच की demarkation line कैसे पहचाने और इन में balance कैसे रखे चलिए सुनते हैं हमारे आत्मग्रानियों से इसका secret सब के सामने आपी टीचर में किस तरह से का ही है उसका उन्से कहसे कभी-कभी बार शしく शान्तीускा नगति लग्ती दुख क्यों होता है, अपने अंदर क्या कुछ कमी है, क्या गलतिया हो रही है, इसकी वज़े से हमें कुछ बुगतना हो रहा है, क्या भूल रहे जा रहा ही, इसकी वज़े से हमें ये बुगतने को आया, आप देखो धूंडो तो आप, एक के बाद एक के बाद एक के बाद और जैसे आपके नजर में आते जाएगे वैसे वैसे आप उसे छूटते जाओ यह मोह है अपने बेटों के प्रती यह तो 100% सची बात है यह कि इतना सारा मोह होने का कारण क्या है कैसे होगी, कहा से हुआ, कब से हुआ क्या कारण से हुआ यह मोह का सवरुप क्या है यह सारे चीज़े को उखेड के उखेड के देखते जाओ तो सब दिखेगा आपको और यह सब जुख होता है या द्वेश होता है, या राग होता है यह सारे चीज़े यह मोह क्या परिड़ाम है मूवी में तो मोह है तो इमोग को ही पहचान, उसके स्वरुप को पहचान उसको आत्म वática स्वरुप देखो बेटा है, वो रिलेट्व में है, रियल में नहीं है और यहाँ तो मेरा हिसाब है उसके साथ क Σब का कुरूब उससे जो लेकर आए है उसे पुरा करना है और ज़दा करना है सुने हैं जी में 18-20 years लग जाते हैं इतने समय के बाद parents और बच्चों का एक दूसरे के प्रती व्यवार take it granted सा हो जाता है कई कई बार इन रिष्टों में तो दोस्तों हमें पता ही नहीं चलता कि हम कहां गलत हुए बच्चे या parents किसी को भी दुख देने की इच्छा तो नहीं है तो क्या कारण है चलिए सुनते हैं अपने beloved आतनानी से निरुमा ये किस प्रकार का मूह है कि बच्चे सामने बोलते है तो याद क्यों नहीं रहता फिर दूसरे दिन फिर से क्यों वही बात हम कहते रहे थे कितनी कोसिस करते है कि ये अब नहीं उसको बोलना है नहीं बोलना है फिर भी वो लोग इतना अपमान करते है फिर भी हमारा क्यो बन नहीं होता कोई और और इस तरह से अपमान करेगा ना तो आपकी जब अनकायम के लिए बंध हो जाएगी, जाने दो इसको फिर दुबारा कुछ कहना ही नहीं है, मेरा इससे क्या लेना देना है, क्यों मैं सामने, खुद होकर क्यों अपमान मौन ले लू, लेकिन बच्छों के परती, पती के परती एसा उठता भी है, तो भी जादा ठिकता नहीं है, उनके प्रती मौ जो होता है, वो घेर लेता है, कही बार भुगतना जादा होता है, तो एक हफते तक आंकार से बंध होता है, फिर हफते के बाद तो डबल फूर्स से निकलता है, इसका कुछ सॉल्यूशन चाहिए, कि जब तक यह समझ नहीं आपकी के लगी एध्यात्मी क्विच्छल अंडर्स्टेंगिस मेरे है, मेरे है, मेरे है, जहां तक मेरा, मेरा है तक मोह है और उसे मार गिरने वाला है, मोह से इमार मिलता है, ऐसी जागरत ही नहीं होती है, कि एक बार मार गिरा कि फिर वो हमेशा याद रहे जाए मौ उपिर से उसको भुला देता है जाकरती में डाल देता है जाकरत रहता है झो उसको तो हाजी रहने रहता है कि ऐसा बुलने से क्या नुक्सान हमारा हुआ और बच्यों का हुआ कि दुबारा नहीं बूलेंगे पर यह तो भूल जाता है मैं मा हूँ और मुझे इसे संसकार देना है मुझे उसको कुछ बनाना है आप सुन रहे हैं नहीं दृष्टी नहीं रा यह हाजर रखते हैं न तो कई बार क्या होता कि द्वेस हो जाता है वो हाजर भी रहे और दवेश भी ना है उसके प्रती इसका कुछ सॉलुशन है दवेश नहीं आना चाहिए और तो फिर यह खड़े में से दूसरे खड़े में मुख के खड़े में से दवेश के खड़े में गिरे तो जबल कुना है समझ से चूटने का है देश से नहीं छुटने का है समध्दारी से इसका सुरूप क्या है इसका परिणाम क्या है पच्चे रियल में कौन है माई रियल में खुद कौन हूँ और यहां सब कहने एक से फाइदा क्या होता है कितना फर्क होता है कुछ फर्क नहीं होता है तो फिर उस कहने से क्या मतलब सब वेस्ट जाता है हमारे बोल वेस्ट जाते है इतना ही नहीं हम बच्छों की नजर से गिर जाते हैं जो हमारे बच्छों के मन दिल में दिमाग में हमारे प्रती जो मान है आदर है वह तूट जाता है छुटी छुटी बातों में उनको दाड़ते रहते हैं, उनको टोकते रहते हैं, सारा दिन टोक टोक करते हैं, ज़्यदा करके मधर ऐसा करती हैं, फादर ऐसा नहीं करता हैं, वो थोड़ा नोबल है, अंदरस्टैनिंग है उसमें, इसमें नोबिलिटी नहीं है, समझदारी कम पड़ती है, तो वो उसको टुक-टूक करती है, सारा दिन टुक-टूक करती है, इस से बच्चा पी कड़ता है, तो वही बंद करना है, यहां, समध्ने, समध्दारी से बंद करना चाहिए, समझ के, जिस जिस बच्छों को मैं अच्छे संसकार देना चाहती हूँ, वही मैं ठोक ठोक करके बच्चे को बिगाडती हूँ, उसके हंकार को छेडती हूँ, यह आँ दिखना चाहिए, खुले आम दिखना चाहिए, कि बच्चे बिगड रहे हैं, हमारी कहने साए उन पर कोई असर न नफरत करने लगता है, उसको प्रेम नहीं रहता है, उसको और कोई चारा नहीं है, कहाँ जाएगा, लेकिन मन में तो वो गरंथी प्रांदेगा, मा नहीं बानते हैं, बच्चे तो बानते हैं, कब इन से मा से छुटू कब, ओ, अमरीका में तो हम जाते हैं, तो, यहां भी हर क कोई बच्चे साही सोचते हैं, कि अभी कॉलेज में जाये, तो हम आजाद पंकी हो जाएंगे, और दूर कहीं हमें एड्मिशन मिला, तो बहुत अच्छा, होस्टिल में रहेंगे, आजाद पंची के तरह रहेंगे, फिर मा, माता की, पिता की, टिक-टिक बंद हो जाएगी आप सुन रहे हैं, नहीं दृष्टी, नहीं राँ और मुझे उसको, मैं उसको सिखाना चाती हूँ, मुझे उसको सुच्छ सिखाना है, वह ना समझ है और मैं बहुत समझती हूँ, लगुत्तम होकर पताओ, समझाओ, फ्रेंडली हो जाओ, तो आपका भी अच्छा हो जाएगा, और बच्छों का भी, जैस अच्छी तान सबसे प्यारे रिष्टे पे, जी हां दोस्तो आज हम बात कर रहे हैं माता, पिता और बच्चे के बारे में, दोस्तों बच्छों को अपने माबाब के साथ कैसा वयवार करना चाहे वो तो हम कहीं बार सुनते हें, क्या कभी वो माँ बापको बच्चों के साथ कैसा रहना चाहे वो सुना है जाना है समझा है हमने कभी सोचा है बच्चों के चोटी दिमाग पर माँ बाप की diment का एंगर का discipline का या असर होता होगा गलती कहां होती है किससे होती है बच्चों से या parents से इन सारे situation में उनको कैसे support करें कैसी समझ दे कि उनका character उभर के आएं और वो strong human beings बने आए जानते हैं अपने प्यार आत्मिनानी से अउल्ध मानते पात केहना बंद कर दो बात मना ना बंद कर दो एकसाucky रखना ही बंद कर दो फसलास दो च sherata कि χिलाने का तो बोले हैं ममी टोगे इय चेंते हैं तो पहुआ को पाप को बोतेched पालेंगेगे कम से कम शब्द बोलो अपेक्षा रखो मत और कोई भी पिटा ये नहीं कर तु बड़ी हो गई थोड़ा कर में काम बटवारा कर कुछ अपेक्षा मत रखो बोलो भी मत उसको उसको जो करना है करने दो उसको शुदात्मा देखो अज ग्यान ले लो बाद में शुदात्मा की दृष्टी मिलेगी शुदात्मा देखो और शुदात्मा को प्राथना जो शब्द भूसे बोलने है एक भी शब्द भूलना बंद करके भाव से शुदात्मा को प्राथना करो शुदात्मा गवान आज तक इसको इस प्रकार में ने गुसा किया, दुख दिया, इसके लिए मैं माफ्य मांगती हूँ, मुझे एक्षमा करो, ये फाइल का संभाव से निकाल करने की शक्ती दो, समझ में आया आप तो, ये बहुत कोशिस करती कि नहीं बोलू उसा फिर भी मैं निकल दाता है, ये निकल क में दुख है, शांती नहीं, इसके लिए एंकार से कुछ ने कुछ बोल देती है, दुख दे देती है, शांती मिले ऐसे करो, और सुधात्मा देखो और बोलो कि ये शुदात्मगान बेहन को शात्मी पिले, सुख में रहे, ऐसे कृपा करो, प्रार्थ ना करते रहो, किया, हमारे प्यारे आत्मगनानी ने प्यार भरा रिलेशन बनाए रखने के लिए हमें एक्सिलन पॉइंटर्स दिये, तो दोस्तों ऐसी सारे सवालों के जवाब पास सकते हैं हमारे हर रोज के कारेकरम में, सुनना ना बुलिये इसी समय इसी चैनल पे, अधिक जानकारी क आज के लिए हमें दे इजाजत कल, फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए, स्टे इन दे प्रेज़न नई द्रश्टी ज्ञान विग्ञानी, नई द्रश्टी मुख्ष प्रदानी, नई राह क्रम मारगी, नई राह हो दादाई आउ प्रश्टी ज्रश्टी मुख्ष प्रदा विग्ञानी, नई राह हो दादाई आहो प्रख ने खिगे ज्रदानी आहो प्रेखने क्षिए इन्यानी आहो प्रेखने क्षिए इन्यानी